नमस्कार दोस्तों हमारे यूटूब चैनल एश्ट्रो ग्यान में आपका स्वागत हैं। दोस्तों आज का जो हमारा टोपिक है वो है लड़की को वश में करने के उपाय मंतर। दोस्तों वशिकर्ण से आप किसी को भी अपने वस में कर सकते हैं। बस विश्वास करने की बात हैं। अगर आप किसी को श्रदा उस अच्चे दिल से चाहो तो आपको पत्थर में बगवान नजराएंगे। आज हम आपको वशिकर्ण के सान टोटके की ताकत से किसी भी चाही लड़की को अपने वस में करने के बारे में बताएंगे। इस उपाय मंतर के उचारन से आपकी हर समस्या का शमाधान हो जाएगा। और जल्द ही आपको इसका आसर भी दिखाई देने लगेगा। लड़की को वस में करने के उपाय मंतर का उपियोग भी बहुत में वापिस पा सकें। तो दोस्तों उपाय जानने से पहले अगर आपने अभी तक हमारी यूटूब चैनल एश्ट्रो ग्यान को सब्सक्राइब नहीं किया तो आभी सब्सक्राइब करें। और साथ ही बैल आइकन को दबा दे ताकि हमारी कोई भी आने वाली नए वीडिय आप तक बिलकुल असानी से पहुंच सकें। तो दोस्तों सबसे पहले इस मंतर को करने से पहले अपने अंदर इस बात की गाट बांद ले कि आपको इस मंतर पर कोई सक नहीं करना है। आपको विश्वास होना चाहिए। इस वश्चिकर्ण मंतर के लिए सही समय गुरुव उस दिन जिस भी लड़की को इसमे करना चाहते हैं उसका नाम एक सफेद कागज पर लिखें। उसके पश्चाथ उसे कीसी जमेन के छोटे से गड़े में दो गंटे के लिए गार दे। फिर दो गंटे के बाद उस कागज को निकालें। उसके बाद उससे थोड़ी देर के लिए अपने पास रखें। और तुरंत ही एक कांच के का गिलास लें और उसके अंदर पानी भरें। पानी भरें। गिलास में वह कागज का टुकुड़ा डालें। जिस पर आपने उस लड़की का नाम लिखा है। उसके बाद सब की नजरों से छुपा कर ऐसे स्थान पर गिलास रखना है जहां पर कोई पहुँच ना सके। फिर सनिवार को रात बारां बज़े उस पानी के बरे गिलास को लड़की के गर के आगे फैकना है जिसको आप वसमे करना चाते हैं। आप देखेंगे कि अगले शनिवार तक वह हैं खुद ही आपके वसमे हो जाएगी दोस्तो अगर आज का मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना नहीं बोलें। दोस्तो हमारी वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स में शेयर कर सकते हैं। दोस्तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं।